तो ये Haryana BJP संगठन को लेकर बड़ी खबर सामने आ रही है। पुख्ता सूत्रों के हवाले से खबर है। देर रात सरकार और संगठन की अहम बैठक, सूत्रों के हवाले से इस वक्त की बड़ी खबर। दिल्ली के haryana भवन में ये बैठक हुई है। cm ManoharLal nayab Saini के बीच ये बैठक हुई है। सूत्रों के मुताबिक इस बैठक में Haryana BJP संगठन मंत्री फणींद्र नाथ शर्मा भी मौजूद रहे। सूत्रों की माने तो मुख्यमंत्री manohal lal ने विकसित भारत संकल्प यात्रा को लेकर भी फीडबैक लिया है। सूत्रों के मुताबिक Haryana BJP से संगठन महामंत्रियों और जिला अध्यक्षों को लेकर भी चर्चा हुई है। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है और इस बैठक का उद्देश्य महत्वपूर्ण माना जा रहा है। पुख्ता सूत्रों के हवाले से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है कि देर रात सरकार और संगठन की अहम बैठक हुई है। दिल्ली के haryana भवन में यह बैठक हुई जिसमें मुख्यमंत्री और प्रदेश अध्यक्ष मौजूद रहे। चलिए ज्यादा जानकारी लेंगे haryana डिप्टी एडिटर विनोद लांबा हमारे साथ जुड़ गए हैं। विनोद, बड़ी खबर है ये, देर रात ये बैठक, क्या मायने इसके, क्या मुख्य एजेंडे और मुद्दे?
देखिए, हम निश्चित तौर पर एक बड़ी खबर इस समय हम दर्शकों के सामने रख रहे हैं। कल देर रात साढ़े बारह बजे तक ये बैठक चली है, जो पुख्ता सूत्रों से हमें जानकारी मिली है। फिलहाल अगर ये तस्वीरें आप देखें तो मुख्यमंत्री manohar lal का काफिला आपको नजर आ रहा होगा। मुख्यमंत्री manohar lal अभी दिल्ली स्थित haryana भवन में ही मौजूद हैं और सूत्रों से इंडिकेशन मिला है वो साफ तौर पर यही है कि कहीं ना कहीं जो भारत विकसित यात्रा जो चल रही है उसके जो रोड मैप रोड मैप है और उसको लेकर जो भी अब तक का फीडबैक है, मुख्यमंत्री ने फीडबैक लेने का काम संगठन के साथ कल मिलकर किया है। मुख्यमंत्री manohar lal के साथ साथ प्रदेश अध्यक्ष का मौजूद रहना, संगठन महामंत्री का मौजूद रहना, इशारा सूत्रों के मुताबिक ये भी है कि कहीं ना कहीं नए प्रदेश अध्यक्ष के बाद जो नई टीम का जो चयन होना है, Haryana BJP में संगठन महामंत्रियों का जिक्र किया जाए या फिर जो भी किसी जिले में भी फेरबदल की बात है, दो ढाई घंटे की बैठक में इस दौरान भी चर्चा हुई है। लेकिन मुख्य एजेंडा इस रात देर रात चली बैठक का तीन महत्वपूर्ण पद जो पदाधिकारी हैं, सरकार के लिहाज से खुद मुख्यमंत्री मौजूद रहे, Haryana BJP के लिहाज से प्रदेश अध्यक्ष मौजूद रहे और संगठन मंत्री का यहाँ मौजूद रहना ये बताता है कि कहीं ना कहीं जो संगठन को लेकर कार्य हैं या फिर Haryana BJP और सरकार के कोऑर्डिनेशन के साथ जो आगे कार्य बढ़ने हैं उसको लेकर भी देर रात तक इस पे चर्चा हुई है। लेकिन मुख्य मुद्दा कहें, मुख्य एजेंडा इस रात को बैठक का, इस मीटिंग का अगर कहा जाए तो ये सरकार और संगठन की बैठक थी। सरकार और संगठन की बैठक में जिस तरह की भारत विकसित यात्रा को लेकर पूरे देश में bjp चला रही है, सेंटर की जो नीतियां हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नीतियों को लेकर, उसमें haryana से अब तक क्या फीडबैक मिला है, क्या कुछ और किए जाने की जरूरत है, फीडबैक पर कार्य होना। एक होता है कि प्रदेश में यात्रा तो निकल रही है लेकिन उसमें से फीडबैक के बाद आगे क्या कुछ और चेंजेस करने हैं। 25 तारीख तक ये यात्रा चलनी है, आगे की रूपरेखा पर भी चर्चा हुई है। लेकिन सूत्र पुख्ता तौर पर यह भी इंडिकेशन कर रहे हैं कि नए प्रदेश अध्यक्ष के बाद जो नई टीम का, जिसमें संगठन महा संगठन मंत्रियों का जिक्र होता है जो प्रदेश स्तर के होते हैं, जिलाध्यक्षों की या फिर बाकी कोई भी जिम्मेवारी संगठन में पदाधिकारी की होती है, सीधे तौर पर भले ही से ऑन कैमरे पे कोई ना बोले, लेकिन कहीं ना कहीं ये जो रणनीति है, नई टीम को एम्पावर किया जाए, इन टीम में जो चेंजेस किए जाएं, उसको लेकर भी लगातार कार्य चल रहा है। मुख्यमंत्री का मौजूद रहना, प्रदेश अध्यक्ष का मौजूद रहना और महामंत्री का मौजूद रहना ये इशारा कर रहा है कि धीरे धीरे Haryana BJP में संगठन को बदलाव को लेकर जो चर्चाएं हैं, प्रदेश अध्यक्ष की टीम को लेकर जो चर्चाएं हैं, वो भी बहुत जल्दी फाइनल हो सकती हैं। लेकिन मुख्य एजेंडा जो सूत्रों से पता चला है वो साफ तौर पर यही था कि कहीं ना कहीं आगे जो विकसित यात्रा है उसको लेकर किस तरह से कार्य करना। और मुख्यमंत्री ने महत्वपूर्ण जानकारी ये भी आ, मिली है कि कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री ने संगठन से साथ मिलकर ये भी फीडबैक लेने का कार्य किया है कि अब तक की यात्रा में क्या कुछ निकला है और आगे क्या कुछ ज्यादा किए जाने की जरूरत है।
बिल्कुल विनोद, दूसरी तरफ अगर हम 2024 से जोड़ के देखना चाहें इसे, तो कितनी महत्वपूर्ण ये बैठक मानी जाती है और क्या आने वाले समय में कोई बड़े फेरबदल की उम्मीद?
वाजिब सवाल है आपका, वाजिब सवाल है कि 2024 के लिए फेरबदल का मैं पहले का आपको जवाब दे दूं।
हम्म
फेरबदल प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर हो चुका है। अब प्रदेश अध्यक्ष की जो टीम है, संगठन जो मंत्री होते हैं, जो तीन से चार संगठन मंत्री प्रदेश में काम करते हैं, महामंत्री केंद्र द्वारा, केंद्र यानी कि आला कमान द्वारा अपॉइंट होता है, लेकिन प्रदेश अध्यक्ष की खुद की जो टीम होती है उसमें बदलाव होना तय है। अब कौन कौन bjp की haryana टीम में घुसेगा, किसको एंट्री मिलेगी, ये महत्वपूर्ण हो जाएगा। तो ये बदलाव तो कुछ होने हैं। अब इसकी तारीख को लेकर bjp का जैसा वर्किंग स्टाइल है अपने हिसाब से चीजें निकल कर आएंगी, लेकिन ओवरऑल उस पर कार्य हो रहा है।
हम्म
दूसरा आपका सवाल था 2024 को लेकर। अब जो विकसित यात्रा को लेकर है कि सरकार की योजना, यानी कि केंद्र सरकार की योजनाएं, haryana सरकार की योजनाएं, दोनों योजनाएं पार्टी के प्लेटफॉर्म के साथ जनता के बीच किस तरह से जा रही हैं, ये विकसित यात्रा में सुनिश्चित किया जा रहा है। और मैंने फीडबैक शब्द का इस्तेमाल किया, ये स्पेसिफिकली एक वर्ड है कि फीडबैक भी लिया गया है कि अब तक की यात्राओं में क्या कुछ फीडबैक जनता से निकल कर आ रहा है, क्या कुछ और किए जाने की जरूरत है।
ठीक है, धन्यवाद आपका फिलहाल विनोद, तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए।